सबसे पहले बात दिवरिया कांड की कर रहे हैं। बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। दिवरिया में हुए हत्यकांड में दो मुकदमे दर्च हुए हैं। इसमें 28 नामजद और 50 अग्यात के खिलाव केस दर्च हुआ है। वहीं दूसरी अफ़ायार में तक प्रेम चंडर के चाचा ने नाप पांच नामजद के खिलाव दर्च कराई है। अग्यात को के परजिन की तरीर पार। रुद्रपुर्ट थाने में केस दर्च किया गया है। पुलिस की हिरासत में 14 लोग हैं। जिनसे पूर्चत चल रही है। त्यकांड में मारे गए सभी 6 लोगों का अंतिम संसकार किया गया। वहीं सोमवार को घटना की सम्विधन शिलता को देखते हुए। मौके पर डीजी जोन कमिशनर डीमस्पी के अलावा उत्तरपदेश के प्रमुक्स जिफग्री संजय प्रसाद और स्पिशल डीजी प्रशाद कुमार भी पहुंचे। अधिकारियों ने ग्राउंड रिपोर्ट त्यार की है। सीएम योगी इस घटना की खुद मॉनिटरिंग कर रहे हैं पलपल की जोयनकारी। प्रमुक्स जिफग्री ही से ले रहे हैं। दिवर्या जिले में कल 6 लोगों की निर्मम हत्या हुई जमेनी विबाद में। हलांकि पुलिस फोर्ट जो है चप्पे चप्पे पे तैनात हैं। और मैं आपको ये दूसी तरब दिखाना चाहता हूँ कि प्रेम चन्रियादो के घर पे पीएसी तैनात है, अस्थानी फोर्ट तैनात है। सबसे बड़ी बात है कि इस मामले में कुछ 16 लोगों को हिरासत में लिया गया है। इसकी अलावा संद कभी नगर, गोरकपूर, महराजगन, कुसी नगर की फोर्स मौजूद है और दो कंपनी पीएसी तैनात कर दी गई है। देवरिया से निव जेटीन के लिए उमाशंकर भट। खबर देवरिया से च्छे लोगों की हत्या का मामला है मिरतक प्रेमचंद यादव के टोले का प्रात्मिक स्कूल बंद हुआ। देशरत के चलते नहीं पहुचे चाचात्राएं। प्रात्मिक स्कूल के टीशरों ने बीएसी को पूरे मामले की जानकारी दी है। बेसी तिक्षाई बाग के अफसर ने स्कूल का दोरा किया। रुद्रपूर 13 शित्र में पतैपूर गाउं में छे लोगों की हत्या का ये पूरा ममला है। ये प्रात्मिक बिद्याले अवैपूर है और जो ग्राम पंजात पतैपूर में आता है। यहां पर यह जो कल गठना क्रम गठित हुआ है। उसके अंत्रगत यहां इस टोले से भी एक बश्ती जो जिला पंचाइट थे जिम्चन यादब उनकी हत्या हुई है। और यहां भगल में दूसरा हमारा इसी ग्राम पंचाइट का टोला है लड़ा। वहां पर भी पांच लोगों की हत्या हुई है। इस कारण यहां सारों तरफ पुलिस है और इसी थोड़ा भे का माहूल है। इस वह से बच्चे विद्याले नहीं है। और सीधे रुप करते हैं देवरिया का जहां से मौझूद है हमारे साथ उमाशंकर भट उमाशंकर किस तरीके से पूरे घटना करम के बाद आज माहूल है। और साथ की साथ पुलिस और प्रशासिन के अलावा किस तरीके से पूरे मामले की जाच हो रही है। देखें अंपरम सबसे पहले हम अपने दर्शों को पता चले कि घटना करम हुए तकरीबन 24 घंटे से अधिक का वक्त बीच चुका है। और इस पूरे मामले पे जिला प्रशासिन के आला अधिकारी निगाह गड़ाय हुए है। दोनों तरफ से फाइया दर्श हो गई है। हमारे साथ राम आसीस निशाद है जो इस गराम सबा के प्रत्निदी है। ये घटना तकरीबन 6 और 7 के बीच में होती है। उसके बाद ये अपने साथियों के साथ पहुंचते हैं। क्या कुछ हुआ आईये जानते हैं। जब आप घटना असल पहुंचते हैं तो क्या कुछ हुआ। जब हम घटना असल को पहुंचे तो वहां हम लोगों ने देखा कि मंजर देखकर सभी गाहँ वाले हम सभी लोग बड़ा हतास हुए निरास हुए यह दुख की घड़ी थी हमारे गाहँ के लिए कितना बड़ा घटना जो है कि हो गया जब हम लोग पहुचे तो पांच-छे लासें जो है कि वहां मवजूद थी। वहां कितने लोग एकठा थे क्या क्राउड था क्या आरजक्ता का महौल था क्या पुरा था। वहां महौल सब सांत था लेकिन गाहँ के लोग जब सुने की बलबा हो गया हत्त्या हो गया तो गाहँ के लोग एक भीड जो है कि वहां जूटी हुई थी दर्सक बनकर। यह बताए जो प्रेम चंद यादो और सत्प्रकास धुबे का क्या विवाद चलता था कि इतनी बड़ी बारदात हो गई। 2014 से जमीन का लेंदेन उनका इसलिए विवाद उगरा चलता था। 2014 से यह जो जब आप घटना सतर पर पहुंच रहे हैं तो उस समय पुलिस प्रसासन क्या पहुंच चुका था या लेट हुआ था नहीं थाना की फोर्स आ चुकी थी लगभग फोर्स आ चुकी थी अम लोग के पहुंचने के बाद मानने डियम देवरिया साहब मानने कप्ता साहब भी आ चुके थे यह थे राम आशीश निशाज जो इस गाहों के प्रतिदी हमाई साथ कुछ और लोग हैं उनसे बात करना चाहते हैं इतनी बड़ी घटना हो यह क्या करना चाहते हैं यह बहुत ही सरमिंदा की बात है चुकि मैं बहुत है पार्टे के जिलादर्स हू मैं चाहता हूँ कि सरकार इस पे संग्यान ले और कड़िस कड़िस हजा देने के काम करें बहुत बहुत शुक्रिया हूं माशनकर आपका हमारे साथ डोडने के लिए ग्राउड जिरो से